Exercise 3.2। तो देखो अब तक हमने मैट्रिक्स में काफ़ी सारी बातें जान ली हैं, लेकिन अब जरा हम बेसिक मैथ्स पे आ जाते हैं। बेसिक मैथ्स मतलब एडिशन, सब्ट्रैक्शन, डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन। देखो जब हम दो मैट्रिक्स की बात करते हैं ना, सपोज मैंने दो मैट्रिक्स को नेम दे दिया ए मैट्रिक्स और बी मैट्रिक्स। अब बात है इनके सॉल्यूशन की। देखो दो मैट्रिक्स को जोड़ा जा सकता है, दो मैट्रिक्स को ऐड किया जा सकता है, दो मैट्रिक्स को सब्ट्रैक्ट भी किया जा सकता है और दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई भी किया जा सकता है। प्लस भी कर सकते हैं, माइनस भी कर सकते हैं, गुणा भी कर सकते हैं, लेकिन डिवाइड नहीं कर सकते। दो मैट्रिक्स का डिवीजन नहीं चलता है, तो डिवीजन नहीं पढ़ना है क्योंकि होता ही नहीं है। लेकिन इन तीन चीजों को जरूर पढ़ना है, जिसमें से हमारा एडिशन बहुत सिंपल काम है, सब्ट्रैक्शन भी बहुत आसान सा काम है, लेकिन मल्टीप्लिकेशन में थोड़ा सा काम करने की जरूरत है। मल्टीप्लिकेशन आ गया, ये लगा लो कि मैट्रिक्स में जो सीखने वाला काम है ना, मल्टीप्लिकेशन ही है बस, इसके अलावा कुछ और है ही नहीं मैट्रिक्स में सीखने लायक। जो भी है ले दे के बस मल्टीप्लिकेशन ही है। मल्टीप्लाई आ गया समझो सब कुछ आ गया मैट्रिक्स में। फिर खैर स्टार्टिंग करते हैं 3.2 क्वेश्चन नंबर 1। तो देखो हमें तीन मैट्रिक्स दे रखी हैं ए बी सी। तो पहले फटाफट से इन्हें नोट कर लेते हैं। तो देखो ए मैट्रिक्स है 2 4 3 2, 2 4 3 2। बी मैट्रिक्स भी दे रखी है, बी मैट्रिक्स है 1 3 -2, 1 3 -2 5 और लास्ट वन मैट्रिक्स है -2 5 -2 5 3 4। तो देखो ये तीन मैट्रिक्स दे रखी हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन ने हमसे क्या क्या पूछा है इन तीन मैट्रिक्स के लिए, मतलब वो हमसे क्या क्या करवाना चाहते हैं इन तीन मैट्रिक्स के लिए। सबसे पहले first part, find each of the following. देखो उन्होंने हमसे बोला है फर्स्ट पार्ट में ए प्लस बी, मतलब वो हमको ए प्लस बी ऐड करने के लिए बोल रहे हैं। ए में हमें क्या जोड़ना है, बी। देखो जब मैं सिखा रहा हूं तो पहले तरीके से लिखेंगे। पहले तो ए मैट्रिक्स पूरी लिख लो 2 4 3 2, बीच में उन्होंने प्लस बोला है तो हमने भी प्लस लगा दिया। अब बी मैट्रिक्स भी पूरी लिख लो 1 3 -2 और 5। अब इन दो मैट्रिक्स को बारी है जोड़ने की, तो जोड़ना बड़ा आसान है। तुम कहोगे भैया ये तो बड़ा आसान काम था। देखो जोड़ते कैसे हैं, मैंने बोला था ना कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट, कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट को कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट के साथ ही जोड़ना है, इस बात का ध्यान रखना। मुझे बताओ 2 किसके साथ जोड़ेगा, 1 के साथ ना भाई, 2 1 के साथ जोड़ेगा। बताओ 2 और 1 कितने हो जाएंगे, 3, कोई दिक्कत नहीं है। 4 पर गौर करो, 4 और 3 कितने हो जाएंगे, 7, कोई डाउट तो नहीं है ना।
अपोजिट एंगल को, अपोजिट वैल्यू को ही जोड़ते हैं। बताओ प्लस का थ्री और माइनस का टू, क्योंकि माइनस भी तो है भाई, साइन भी तो देखना पड़ेगा। जोड़ने का मतलब ये नहीं कि उसका साइन भूल जाओ, साइन तो देखना ही पड़ेगा। बोर्ड पे देखो जरा, थ्री और थ्री में तुमने ये माइनस टू करने हैं, साइन का ध्यान रखना है तुम्हें, माइनस का साइन आएगा तो थ्री में से टू चलेगा, कितना आ गया वन। अब अगला देखो बोर्ड पे देखो, यहाँ पर टू है और वहां पर फाइव है, और टू और फाइव कितने हो जाएंगे सेवन। ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा कि जोड़ना है तो इसका साइन भूल जाओ, जो साइन है उसको ध्यान में रखते हुए काम करना है भाई। प्लस माइनस माइनस भी तो करना पड़ेगा ना, इसलिए माइनस करना पड़ गया। ठीक है, ऐसा थोड़ी ना है प्लस करना है तो प्लस ही करना, उसके साइन ही हटा दो, फिर तो बड़ा आसान काम हो जाएगा, बिना सोचे समझे हर कोई प्लस ही कर देगा फिर तो। ठीक है, लेकिन ऐसे नहीं करना। तो ये हो चुका है हमारा Addition of Matrix तैयार हो गई है। तो एडिशन करना तो आ गया होगा तुम्हें। अब देखते हैं अगले पार्ट में क्या बोला है। देखो सेकंड पार्ट में इन्हीं मैट्रिक्स का क्या करना है, सब्ट्रैक्शन। मैंने खामे का रब करा, बस बीच में क्या बदलना था, साइन। खैर कोई नहीं, दोबारा से लिख लेते हैं, लिखने में कौन सी बड़ी बात है। फिर से दो मैट्रिक्स को क्या करना है, सब्ट्रैक्ट। फिर से ए उतारो, टू फोर थ्री टू माइनस, फिर से बी उतारो, वन थ्री माइनस टू और फाइव। अब करते हैं जरा सब्ट्रैक्ट। सब्ट्रैक्शन में थोड़ा सा ध्यान रखिए करो बच्चे, जल्दबाजी में मैट्रिक्स की सबसे दुख वाली दुख वाली बात यह है, अगर एक एलिमेंट का साइन भी गलत हो जाता है ना, एक एलिमेंट का साइन भी गलत कर दिया तुमने, मान लो चार एलिमेंट थे पूरी मैट्रिक्स में, तुमने गलती से एक एलिमेंट में गलती कर दी या एक एलिमेंट का साइन गलत कर दिया, माइनस की जगह प्लस या प्लस की जगह माइनस, ठीक है, पूरी मैट्रिक्स काट दी जाएगी। ये बड़ी दिक्कत है मैट्रिक्स के क्वेश्चंस में। या तो सारे एलिमेंट सही होने चाहिए तभी पूरे मार्क्स मिलेंगे, अगर एक एलिमेंट भी तुमने गलत कर दिया तो पूरी मैट्रिक्स काट दी जाती है। अब देखो बोर्ड पे तुम्हें दो में से एक माइनस करना है ना भाई, बीच में क्या साइन लगा हुआ है, माइनस का। देखो दो में से माइनस करना है एक, बताओ दो में से एक गया एक, चार में से माइनस करना है तीन, चार में से तीन गया एक। अब अब जरा इस पर गौर करो, देखो मैं अलग से लिख देता हूं, थ्री में से माइनस करना है, देखो थ्री में से माइनस करना है माइनस का टू, साइन का भाई साइन का जरूर ध्यान रखना है इस तरह के क्वेश्चन में। मैंने फिर से रिपीट कर देता हूं, थ्री में से माइनस करना था माइनस टू, थ्री में से माइनस करना था माइनस का टू। मुझे बताओ माइनस माइनस क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे ना।
थ्री प्लस टू, तो थ्री प्लस टू कितना बनेगा? फाइव। क्लियर हो गया होगा ना। हालांकि देखो बेसिक वाली बातें हैं, ये तो बहुत आसान बातें हैं, लेकिन मैं गौर इस बात पर इसलिए कर रहा हूं क्योंकि बच्चे अक्सर गलती कर देते हैं, इसलिए। अब आगे देखो, बोर्ड पे देखो, टू में से माइनस करना है फाइव, ये तो सिंपल है। दो में से पांच गए कितने बचेंगे? तीन, वो भी माइनस के, माइनस के साइन आएगा। अब और Parts देखते हैं, थर्ड पार्ट देखते हैं। तुम सोच रहे होंगे मैंने ये वाली मैट्रिक्स क्यों नहीं रब करी, अभी पता चल जाएगा। देखो अगला पार्ट उन्होंने हमें बोला है थ्री ए माइनस सी। मुझे बताओ थ्री ए और सी, बताओ ये ए ही, चलो मैं इसे रब कर ही देता हूं नहीं तो कंफ्यूजन हो सकती है। अब देखते हैं जरा, मुझे बताओ उन्होंने बोला है ए और सी को माइनस करना है, लेकिन थ्री भी है, तो एक काम करो थ्री को मत छेड़ो, थ्री है उससे हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम ए की जगह तो क्या डालेंगे, ए माइनस सी की जगह क्या डालेंगे, सी डालेंगे भाई। देखो कुछ भी नहीं करा हमने, अपना फॉर्मेट तैयार कर लिया जैसा उन्होंने बोला था। उन्होंने ए डालने को बोला और सी डालने को बोला। अब मैं यहाँ पर ए डालने वाला हूं और सी डालने वाला हूं, तो डाल देते हैं टू फोर थ्री टू और सी वो रहा, कभी इसे डाल दो। इस बात का भी ध्यान रखना, जब दो दो तीन तीन मैट्रिक्स वो दे देते हैं ना, बच्चे जल्दबाजी में कोई और सी मैट्रिक्स उठा लेते हैं और मैट्रिक्स गलत उठाइए तो आंसर भी गलत। अब वहां से लेते हैं माइनस टू फाइव थ्री और फोर। अब सॉल्व करते हैं। अब तुम सोच रहे होंगे कि पहले माइनस कर देते हैं, नहीं, जो बोर्ड मास का रूल होता है वो यहाँ पर भी अप्लाई होएगा। पहले थ्री की मल्टीप्लाई होएगी अंदर, तब माइनस करेंगे। तो बोर्ड पे देखो, इस थ्री की मल्टीप्लाई है ना अंदर जितने भी एलिमेंट होते हैं, इस थ्री की मल्टीप्लाई अंदर जितने भी एलिमेंट होते हैं सबसे की जाती है, सबसे एक एक एलिमेंट से माइनस मल्टीप्लाई देनी है। तो बोर्ड पे देखो, थ्री की टू से करी सिक्स, थ्री की फोर से करी ट्वेल्व, थ्री की थ्री से करी नाइन, थ्री की टू से करी सिक्स। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से। माइनस माइनस टू फाइव थ्री और फोर। अब फर्दर माइनस करते हैं। देखो ध्यान से करना, पहले वाला एलिमेंट बोर्ड पे देखो, छह में से माइनस करना है माइनस टू। बोर्ड पे देखो मैं रफ में दिखाता हूं, छह में से माइनस करना है माइनस का टू, दो दो माइनस आ गए ना, दो दो माइनस आ गए, और माइनस माइनस क्या हो जाएंगे फिर ये प्लस। मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, मैं जितना मर्जी रिपीट कर सकता हूँ, ये मत सोचना कि समय वेस्ट होता है, बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। मुझसे चाहे जितनी मर्जी क्लासेस ले लो एक्स्ट्रा, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन क्वेश्चन समझ में आना चाहिए, चाहे मैं तुम्हें दस दस बार बताऊं, कोई दिक्कत नहीं है मुझे। छह में से माइनस करना है माइनस टू, तो देखो माइनस माइनस प्लस, और छह और दो कितने हो जाएंगे अब आठ। बाकी तो खैर आसान है। अब देखो बारह में से माइनस करना है पांच, कितने बचेंगे सात। नौ में से माइनस करना है तीन, कितने बचेंगे छह। छह में से माइनस करने हैं चार, कितने बचेंगे दो। ये तुम्हारे तीसरे पार्ट का आंसर प्रॉपर तैयार हो गया और बहुत आसानी से हो गया, कोई बड़ी बात नहीं है, हर बच्चा इस तरह की कैलकुलेशन को कर सकता है। ऐसी बात नहीं कि कोई बहुत बड़ा फॉर्मूला या कुछ बहुत बड़ा लॉजिक है, सिंपल सी कैलकुलेशन है। टेक्निक तो अब आएगी मल्टीप्लाई की, अभी तक तो एडिशन आ रहा था, सब्ट्रैक्शन आ रहा था। अभी तक मैंने तुम्हें ये नहीं बताया ना कि दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई कैसे करते हैं। अब जरा अगले पार्ट पे गौर करो, उन्होंने ए बी बोला है हमें निकालने को, उन्होंने हमें क्या बोल रखा है, ए बी, ए बी बोला है हमसे। देखो इस क्वेश्चन का ए बी तो मैं बाद में निकाल के दिखाऊंगा, पहले एक क्वेश्चन मेरी तरफ से समझो मल्टीप्लाई का, क्योंकि मल्टीप्लाई का क्वेश्चन जब तक मैं अपनी तरफ से नहीं दूंगा तब तक आएगा नहीं, ठीक है। तो बढ़िया रहेगा कि उसे एक साइड में उतार भी लो, जो क्वेश्चन मैं समझाने वाला हूँ मल्टीप्लाई का, उसे रफ में या उसी पेज पर जहां पर ये क्वेश्चन कर रहे हो एक हेडिंग डाल देना एक्स्ट्रा। एक्स्ट्रा से तुम्हें ध्यान रहेगा कि ये भैया की तरफ से है और हम हमें समझाने के लिए करा है, ठीक है। इसके क्वेश्चन को मैं बाद में कराऊंगा, अभी बस पांच मिनट का टाइम दो, पांच मिनट में पहले मैं तुम्हें अपना एक्स्ट्रा समझाता हूँ। तो देखो मैट्रिक्स मैंने दे दी one two three two three four five two one, ठीक है। कुछ भी मैट्रिक्स ले लो, सपोज मैंने अपनी तरफ से एक इमेजिनरी मैट्रिक्स ले ली, एक मैट्रिक्स और ले रहा हूं seven three two seven six five zero one two, कुछ भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है कि कौन सी मैट्रिक्स लेनी चाहिए कौन सी मैट्रिक्स नहीं लेनी चाहिए। ये तो देखो मल्टीप्लाई करने से पहले मैं तुम्हें एक लॉजिक बता देता हूं कि कौन सी दो मैट्रिक्स को अक्सर मल्टीप्लाई किया जाता है। ध्यान रखना, हमेशा हर तरह की मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई नहीं किया जा सकता है, केवल कुछ ही मैट्रिक्स ऐसी होती है जिनको मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अब देखते हैं वो कंडीशन क्या है जिनमें मल्टीप्लाई हो सकता है। मुझे बताओ इस मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या है इस समय, थ्री बाय थ्री ना। मैट्रिक्स का ऑर्डर करना पता करना कोई बड़ी बात तो होती नहीं है, ठीक है। इस मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या है, थ्री बाय थ्री, ठीक है।
इस मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या है? थ्री बाय थ्री। और इस मैट्रिक्स का ऑर्डर भी क्या है? Three by three. मुझे बताओ इसके रो कॉलम और उसके रो कॉलम बराबर है ना? ये तो बराबर ही है खैर, क्योंकि ये भी स्क्वायर मैट्रिक्स है, स्क्वायर मैट्रिक्स है, स्क्वायर मैट्रिक्स के तो बराबर ही होते हैं, तो इसमें तो कोई सिरदर्द ही नहीं है। लेकिन मैं तुम्हें एक मैट्रिक्स और देता हूं, मैंने भी खामे का ये मैट्रिक्स दे दी, देखो अब सही है। बताओ इस मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या है? देखो दो रो है ना, कॉलम कितने? तीन। भाई देखो एक रो दो रो, दो तो रो हो गई, कॉलम कितने? एक दो तीन, कॉलम तीन थे, ऑर्डर क्या बन गया? Two by three. अब इधर देखो, इधर ये तो तुमने पहचान ही लिया होगा, पहले की लिखी हुई है, थ्री बाय थ्री की मैट्रिक्स ही तो है ही है। अब देखो मल्टीप्लाई कौन सी दो मैट्रिक्स का किया जाता है, हमेशा ध्यान रखना मल्टीप्लाई हम उन्हीं मैट्रिक्स का कर सकते हैं जब एक मैट्रिक्स की, जब एक मैट्रिक्स का कॉलम दूसरे मैट्रिक्स की रो के बराबर होता है। समझ में आ रही है बात? जब पहली मैट्रिक्स का, पहली मैट्रिक्स, जब पहली मैट्रिक्स का कॉलम, बोर्ड पे देखो, जब पहली मैट्रिक्स का कॉलम किसके बराबर होता है? दूसरी मैट्रिक्स के रो के बराबर होता है, उन्हीं मैट्रिक्स की मल्टीप्लाई कर सकते हैं, वरना तुम मल्टीप्लाई कर ही नहीं पाओगे। अभी मैं सिखाऊंगा कैसे, तुम सोच रहे होंगे ऐसे कैसे नहीं कर पाएंगे, जरूर कर पाएंगे, नहीं कर सकते, अभी तुमने सीखा नहीं है ना इसलिए तुम्हें लग रहा होगा, लेकिन बस जरा दिमाग में बिठा लो, जब एक मैट्रिक्स का कॉलम दूसरे मैट्रिक्स की रो के बराबर होता है ना, तभी मल्टीप्लाई कर सकते हैं। मुझे बताओ इस मैट्रिक्स का ये कॉलम ही तो माना जाएगा, और इस मैट्रिक्स की ये क्या मानी जाएगी? रो। क्या इसका कॉलम और उसकी रो बराबर है? बिल्कुल बराबर है। तो देखो यहाँ पर तो बराबर है इसलिए कर सकते हैं। रही बात स्क्वायर मैट्रिक्स की, स्क्वायर मैट्रिक्स में मैंने तुम्हें इसलिए नहीं समझाया क्योंकि स्क्वायर मैट्रिक्स में तो सब कुछ ही बराबर होता है, तो स्क्वायर मैट्रिक्स में तो सोच ही मत करो, कर दे करो डायरेक्ट मल्टीप्लाई। सोचना तुम्हें कब पड़ेगा? जब मैट्रिक्स तुम्हारी स्क्वायर नहीं होती है। स्क्वायर समझते हो? जब रो और कॉलम बराबर नहीं होते हैं। देखो यहाँ पर बेशक बराबर है, क्या यहाँ पर बराबर है? तो ये स्क्वायर मैट्रिक्स नहीं है। जब दोनों मैट्रिक्स स्क्वायर हुए करें ना, तब मत सोचो, कर दो अंधाधुंध मल्टीप्लाई। लेकिन जब स्क्वायर नहीं है तब तुम्हें पहले लॉजिक देखना पड़ेगा। कई बार एक नंबर में आता है, वो मल्टीप्लाई नहीं पूछते, वो हमसे बोलेंगे दो मैट्रिक्स दे देंगे, पूछेंगे इज मल्टीप्लाई एग्जिस्ट, क्या इनका मल्टीप्लाई एग्जिस्ट करता है, क्या इनका प्रोडक्ट एग्जिस्ट करता है। तो तुम्हें बस कंडीशन चेक करनी है, अगर उसका कॉलम इसकी रो के बराबर नहीं हुआ तो मल्टीप्लाई एग्जिस्ट नहीं करेगा, तो तुम्हें मना कर देना है no it does not exist. फिलहाल अब मैं वापस अपने एक्स्ट्रा क्वेश्चन पर आ जाता हूं। खैर अब मुद्दे की बात है कि मल्टीप्लाई चलो पता चल गया किसमें करते हैं, अब देखते करते कैसे हैं। तो देखो जब भी इसको हटा देता हूं, अब इसकी जरूरत नहीं है ऑर्डर की, ऑर्डर तो बस इसलिए बताया था मैंने ताकि पता चल जाए कि कब मल्टीप्लाई करते हैं और कब नहीं कर पाते।
अब मल्टीप्लाई करते हैं। देखो मल्टीप्लाई करने से पहले मैं तुम्हें एक लॉजिक बताऊंगा, सेवन। अगर सेवन को दिमाग में बिठा लिया ना तो तुम कोई सी भी दो मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई बड़े आराम से कर सकते हो। मुझे बताओ सेवन कैसे बनता है? ऐसे बनता है ना सात, हमेशा जो सात होता है वो ऐसे बनता है। तुम्हें सात का फॉर्मूला लगाना है, जब भी दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करो किसका फॉर्मूला लगाना है? सात का, ठीक है। और सात का फॉर्मूला कैसे लगाना है आप जरा बोर्ड पे देखो, थोड़ी देर के लिए फोकस रहना तभी बढ़िया रहेगा। देखो सात बनाना है तुम्हें, समझ में आया मैंने कैसे सात बनाया है? ऐसे ही बनाना है। बोर्ड पे देखो मैंने क्या करा, इसका मल्टीप्लाई उसके साथ कर दिया है, सात का मतलब ये है, बोर्ड पे देखना गौर से, इसका सात उसके साथ बनाया है, ठीक है। अब जरा इसको मैं रफली दिखाता हूं तुम्हें, ये बन गया मल्टीप्लाई। अब देखो कैसे मल्टीप्लाई देना है। ये जो मैंने सात की आधी डंडी इधर बनाई और सात की बाकी की डंडी इधर बनाई, इन दोनों की मल्टीप्लाई देनी है। अब तुम्हें अब एक एक करके देनी है, कैसे देंगे देखो, वन की सेवन से, बताओ सेवन आएगा ना, प्लस टू की सेवन से कितना आएगा फोर्टीन, थ्री की जीरो से कितना आएगा मल्टीप्लाई करके जीरो। मैं फिर से रिपीट करूंगा, मल्टीप्लाई काफी मुश्किल काम है, लेकिन ऐसा नहीं कि समझ में नहीं आएगा। एक आध क्वेश्चन से बात नहीं बनती है, कम से कम दो तीन करेंगे तब जाके बातें समझ में आएंगी। लेकिन अगर एक बार आ गई तो फिर नहीं भूल सकते। बस सात को दिमाग में रखो। तुमने क्या करा, एक डंडी इधर खींची सात की और एक डंडी इधर खींची, फिर उन दो डंडियों की क्या करनी है आपस में मल्टीप्लाई। उन दो डंडियों की आपस में तुम्हें क्या कर देनी होती है मल्टीप्लाई। मल्टीप्लाई एक की एक से करनी है। देखो वन की सेवन से करी, टू की सेवन से करी, थ्री की जीरो से करी, एक एलिमेंट की एक एलिमेंट से। अब जरा अगला साथ देखो, इस डंडी को ऐसे ही बने रहने देना। देखो बोर्ड पे, इस डंडी को तुम्हें जब तक नहीं हटाना होता है जब तक यहां से सारी रो गायब ना हो जाए, जब तक तुम्हारी यहां से सारी रो खत्म ना हो जाए तब तक इस डंडी को छोड़ना मत। अब अगली रो नीचे वाली है ना, बोर्ड पे देखो, ये डंडी तो बनी भी अभी भी, अगली रो नीचे वाली आ गई, अगली डंडी तुमने नीचे बनानी है। फिर से देखो बोर्ड पे, अब इस डंडी की मल्टीप्लाई इसके साथ करनी है फिर से। अब देखो एक की एक से करेंगे, दो की सात से करी चौदह, तीन की सात से करी इक्कीस, चार की जीरो से करी जीरो। क्लियर हो रहा है ना? नीचे लिखते जाना है तुम्हें हमेशा।
अब अगला देखो, बताओ अभी भी क्या कोई रो बची है? बिल्कुल एक रो और बची है। इस डंडी को हटाओ यहां से। अब इस डंडी को तुम्हें कहां लगाना है? यहां पर। फिर से वही काम करना है। बोर्ड पे देखो अब ये डंडी अभी भी नहीं हटाई है मैंने, ये डंडी तभी हटेगी जब यहां से सारी रो क्या हो जाएंगी, खत्म। अब देखो कैसे, फिर से इस डंडी की मल्टीप्लाई उस डंडी के साथ, पांच की सात से बारह, सॉरी फाइव की सेवन से करेंगे थर्टी फाइव, प्लस दो की सात से करेंगे चौदह, प्लस वन की जीरो से करेंगे जीरो। बताओ क्या नीचे की रो खत्म हो गई? बिल्कुल खत्म हो गई। सबसे पहले तो ये डंडी हटा दो, अब इसका पीछा छोड़ दो, अब इसको बिल्कुल भूल जाओ कि ये क्वेश्चन में है भी, अब इससे कोई मतलब नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। अब अगली सात की डंडी कहां पे लगेगी? यहां पर, और फिर से वही काम शुरू करेंगे। बोर्ड पे देखना, इस सात की शुरुआत फिर से यहां से होएगी। <clears throat> अब देखो फिर से वही काम, मल्टीप्लाई करने का वही तरीका है, इस डंडी की मल्टीप्लाई उस डंडी के साथ करनी है। बताओ इस डंडी का पहला एलिमेंट वन, उसका पहला तीन, बताओ एक की तीन से मल्टीप्लाई करी तीन, प्लस डंडी का दूसरा एलिमेंट टू, यहां पर क्या है छह, छह की दो से मल्टीप्लाई करी बारह, इस डंडी का तीसरा एलिमेंट तीन, इस डंडी का तीसरा एलिमेंट वन, तीन की एक से करी प्लस तीन। क्लियर हो गया ना? बताओ रो पूरी हो गई? हाँ। अब नीचे दूसरी रो पर आ जाओ, फिर से आ गए, ठीक है। अब फिर से वही प्रोसेस शुरू करना है, इस डंडी की मल्टीप्लाई उस डंडी के साथ, टू की थ्री से करी सिक्स, थ्री की सिक्स से करी एटीन, फोर की वन से करी फोर। बताओ अभी भी रो बची हुई है? बिल्कुल एक रो और बची हुई है। इस डंडी को हटाओ यहां से, नीचे ले आओ डंडी को, समझ में आ रहा है ना? अब देखो फिर से वही काम, इस डंडी की मल्टीप्लाई उस डंडी के साथ, पांच की तीन से पंद्रह, दो की छह से बारह, एक की एक से एक। बताओ सारी रो खत्म हो गई क्या? बिल्कुल। इसको डंडी हटा दो और बढ़िया रहेगा ये रो। देखो ये मैं हट गायब कर रहा हूं, हर एक कॉलम रब करता जा रहा हूं क्योंकि बोर्ड पे लिखा हुआ है। तुम्हें ऐसा नहीं करना है, कभी अपने पेज पर ही गायब कर दो, ठीक है। पेज पर नहीं काटना, वो तो मैं समझाने के लिए कर रहा हूं कि कॉलम ही गायब हो गया, ठीक है, ऐसे तुम्हें नहीं करना। लेकिन अब आगे देखते हैं अगला। बताओ लास्ट कॉलम बचा हुआ है ना, इस पे डंडी लगेगी और किस पे लगेगी, और फिर से वही काम करना है। देखो सात बनाना है, इसका साथ उसके साथ, ठीक है। तो देखो वन की टू से करेंगे टू, टू की फाइव से करी टेन, थ्री की टू से करी सिक्स। फिर से देखो, टू की टू से करी फोर, थ्री की फाइव से करी फिफ्टीन, फोर की टू से करी एट। अब अगला सात देखो, दो पे हो चुका है, तीसरी रो बची हुई है। पांच की दो से करी दस, दो की पांच से करी दस, एक की दो से करी दो। तुम्हारा मल्टीप्लाई तैयार है बिल्कुल। हमने जो प्रोडक्ट करना था कर दिया। अब देखो कैसे करेंगे। अब तो बस तुम्हें सॉल्व करना है। सात और चौदह कितने होते हैं? इक्कीस। चौदह और इक्कीस कितने होते हैं? पैंतीस। पैंतीस और चौदह कितने होते हैं? नौ चार फोर्टी नाइन। अब इधर देखो, बारह और छह कितने होते हैं? अट्ठारह। अट्ठारह और छह चौबीस, चौबीस और चार अट्ठाईस, पंद्रह बारह और एक यानी कि तुम्हारा अट्ठाईस। और इधर देखो, दस और दो बारह और छः अट्ठारह, चार और पंद्रह उन्नीस और आठ सत्ताईस, दस और दस और बीस और दो बाईस। प्रोडक्ट तैयार हो गया बिल्कुल। प्रोडक्ट हमेशा हैवी बनता है, तुम देख सकते हो कितनी हैवी वैल्यूज आई हैं, ठीक है, तो थोड़ा सा हैवी होता है प्रोडक्ट। एक प्रोडक्ट तो हमने सीख लिया, अभी जरा मैं दो तीन सिखाऊंगा ना तब तक फिट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। जब तक तुम्हें अच्छे से समझ में नहीं आएगा, मेरे पास दुनिया भर के एग्जाम्पल है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, फट से करते रहेंगे, हो जाएगा। अब जरा उसी मैट्रिक्स को देखते हैं, अभी जो मैंने एक एग्जाम्पल दिया था, देखते रहो, कोई उतारने का झंझट नहीं है, बस ध्यान से बोर्ड पर देखो, बोर्ड पर प्रॉपर देखोगे, ध्यान से मेरी बातों को सुनोगे तो पूरी तरह से समझ में आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। देखो one two three two one three, मैं जान के छोटे छोटे एलिमेंट दे रहा हूं ताकि कैलकुलेशन आसान हो जाए। One two three four five zero. पहले तो चेक करते हैं क्या मल्टीप्लाई हो सकता है, क्या पता ना हो पाए, चेक कर लेते हैं। बताओ इस मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या है? टू बाय थ्री ना भाई। मैट्रिक्स का ऑर्डर तो तुम्हें देखते ही पता चल रहा होगा, कम से कम मैट्रिक्स का ऑर्डर देखते ही बता देगा हर एक बच्चा। देखो दो रो थी, तीन कॉलम थे। अब देखो इधर कितने रो हैं, एक दो तीन, और कॉलम कितने, एक दो, तो मैट्रिक्स का ऑर्डर हो गया थ्री बाय टू। बताओ इसका कॉलम क्या उसकी रो के बराबर है? बिल्कुल है, ठीक है, हो सकता है फिर तो।
अब सॉल्व करते हैं। मुझे बताओ सात बनाना है और सात बनाने की टेक्निक मैंने बताई थी। हालांकि सात ऐसे होता है, लेकिन मैं ये बीच का गैप हटा देता हूं ना, ऐसे करते हैं हम सात। तो फिर से देखो उस चीज को यहाँ पर अप्लाई करो। देखो ये वाली डंडी इधर आ गई, वो डंडी इधर आ गई, ठीक है। तुम्हारे लिए बढ़िया रहेगा, सात बनाने में कोई बड़ी बात नहीं है। अगर पेन से भी हल्का सा ड्रॉ कर लोगे ना, मार्क्स नहीं काट, टीचर कभी भी मार्क्स नहीं काटते, लेकिन हल्का सा ड्रॉ करो पेन से, जो सिर्फ तुम्हें दिखाई दे हल्का सा इस तरह से, ताकि तुम्हें सहारा मिल जाए थोड़ा सा। और जब प्रैक्टिस हो जाएगी ना, तब तो तुम्हें इस तरह से डंडी बनाने की जरूरत भी नहीं है, अपने आप ही दिमाग में रिकॉर्ड हो जाएगा ये बातें। अब देखो कैसे मल्टीप्लाई देना है, इस डंडी की मल्टीप्लाई उस डंडी से देनी है। बताओ वन की मैं वन से दूंगा पहले वन, टू की थ्री से देंगे कितना होता है छह, थ्री की फाइव से करेंगे कितना आता है अट्ठारह। बताओ हो गया ना सारा, डंडी को हटा दो। बताओ क्या अभी भी कोई रो बची हुई है? बिल्कुल रो बची हुई है, एक और रो है अभी, ये रही। आगे देखते हैं हम। बताओ इस डंडी की मल्टीप्लाई अभी भी उसी डंडी से करनी है। टू की वन से करी टू, वन की थ्री से करी थ्री, थ्री की फाइव से करी फिफ्टीन। बताओ क्या अभी भी कोई रो बची हुई है? नहीं, रो खत्म, इधर की डंडी खत्म। क्लियर हो रहा है ना? अब कुछ बातें समझ में आ रही होंगी। अब अगला काम फिर से वही करना है। अभी एक कॉलम बाकी है, इसको हटा दो, इस कॉलम पे काम करना बाकी है। जब तक इधर कॉलम खत्म नहीं होंगे ना, तब तक चलता रहेगा प्रोसेस हमेशा। फिर से वही काम, इसका मल्टीप्लाई उसके साथ, वन की टू से करी टू, टू की फोर से करी एट, थ्री की जीरो से करी जीरो, टू की टू से करी फोर, वन की फोर से करी फोर, थ्री की जीरो से करी जीरो। अब तो बस तुम्हें क्या करना है, सॉल्व करना है भाई। छह और एक सात और आठ जो भी बनते हैं, मतलब तुम्हारे आठ और दो दस है ना, बस एडिशन करना है अब तो। खैर मेन चीज है ये मल्टीप्लाई करना। अब जरा इस वाले क्वेश्चन पे वापस आ जाते हैं, ठीक है। देखो इतना प्रोडक्ट करने के बाद भी अगर कुछ बातें समझ में नहीं आ रही हैं तो बेझिझक तुम लोग मुझसे क्लास में पूछ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हालांकि मैंने काफी सारा प्रोडक्ट बता दिया, अब एक इस क्वेश्चन से हो जाएगा, दो पार्ट वैसे भी हैं तो दो पार्ट से क्लियर हो जाएगा। अब देखो जरा ए बी, मतलब ए की मल्टीप्लाई बी से करनी है। देखो मैथ्स में मैं अक्सर ऐसा बोलता हूँ, थ्री की फोर से मल्टीप्लाई करो, फोर की थ्री से मल्टीप्लाई करो, ट्वेल्व ही आता है, है ना, तुम्हें भी मालूम है ट्वेल्व ही आता है। लेकिन मैट्रिक्स में ऐसा नहीं है कि ए बी की मल्टीप्लाई करोगे और बी ए की मल्टीप्लाई करोगे तो वो इक्वल ही आएगा, ठीक है। It may be equal, equal हो सकते हैं, लेकिन गारंटी नहीं कि इक्वल ही होंगे, ठीक है। तो ए बी और बी ए में फर्क होता है, इसलिए देखो उन्होंने दूसरे पार्ट में हमसे ये भी बोला है, फोर्थ पार्ट में तो ए बी बोला था और फिफ्थ पार्ट में बी ए पूछा है उन्होंने हमसे, ठीक है। तो पहले ए बी बना लेते हैं, पहले लिख लो two four three two one three minus two five. पहले तो देखो मुझे बताओ क्या ये दोनों मैट्रिक्स स्क्वायर मैट्रिक्स है? बिल्कुल। इसका ऑर्डर भी क्या है? टू बाय टू। इसका ऑर्डर भी क्या है? Two by two. Square matrix वो होती हैं जिनकी रो और कॉलम क्या होते हैं आपस में बराबर। स्क्वायर मैट्रिक्स वो होती हैं जिनकी रो और कॉलम क्या होते हैं आपस में बराबर। तो जब दोनों ही मैट्रिक्स स्क्वायर मैट्रिक्स हैं, वो भी सेम ऑर्डर की, तो तुम्हें चेक करने की जरूरत ही नहीं है कि इनका मल्टीप्लाई होगा या नहीं होगा, गारंटी है होगा ही होगा, ठीक है। तो करते हैं डायरेक्ट। सात पर गौर करो, बोर्ड पे देखो सात, ठीक है, ये कॉर्नर हटा दिया, ये वाला सात तुम्हें तैयार करना है। देखो इसकी मल्टीप्लाई इससे दिक्कत तो नहीं है। अब देखो कैसे करेंगे, पहली डंडी की मल्टीप्लाई पहली डंडी से, देखो टू की वन से करी, बोर्ड पे देखो टू की वन से करेंगे टू, फोर की किससे करूंगा माइनस टू से। भाई पहली डंडी के पहले एलिमेंट की दूसरी डंडी के पहले एलिमेंट के साथ, है ना, पहला एलिमेंट पहले के साथ, दूसरा एलिमेंट दूसरे के साथ। अब देखो फोर की मल्टीप्लाई माइनस टू से, मुझे बताओ फोर की माइनस टू से करेंगे माइनस का एट आएगा ना, माइनस का एट हो गया क्लियर, सारे एलिमेंट खत्म। बताओ रो बची भी है क्या अभी भी? बिल्कुल एक रो बाकी है अभी, नीचे वाली रो बाकी है, इस डंडी को लगा लो यहां पर, फिर से वही काम शुरू करो। देखो बोर्ड पे थ्री की मल्टीप्लाई वन से थ्री, टू की मल्टीप्लाई माइनस टू से टू टू जा कितने होते हैं माइनस के फोर। क्या अभी भी कोई रो बची भी है? नहीं, अब नहीं बची, इसको हटा दो। जब यहाँ पे सारे रो खत्म तो ये कॉलम गायब ही कर दो इसे, समझाने के लिए करता हूं गायब, तुम्हें नहीं करना कि काट दो उसे कि भैया ने कहा था हटाना है तो हटा दो, जैसे तुम इधर से हटाओगे मार्क्स भी हट जाएंगे फिर, तो हटाना मत। अब फिर से वही काम देखो बोर्ड पे, इस डंडी को तो ऐसे बनाओ, यहाँ पर ये चीज क्लियर होना है, साथ बनाना है। तुम चाहो तो इसको लंबा भी बना सकते हो इस तरह से, लेकिन ज्यादा घिचपिच हो जाती है, गड़बड़ हो जाती है। तो देखो टू की थ्री से सिक्स, फोर की फाइव से ट्वेंटी। क्लियर? एक रो पर काम हो गया ना, दूसरी रो पर तीन की तीन से नौ, दो की पांच से दस। अब तो बस सॉल्व करना, सॉल्व कर दो, मल्टीप्लाई हो चुका है। ठीक है, अगला प्रोडक्ट देखते हैं। उन्होंने फोर्थ पार्ट में हमसे ए भी तो बोला ही था, लेकिन फिफ्थ पार्ट में बी ए भी बोल रखा है, तो बी ए और निकालेंगे अब। तो बी ए देखते हैं अब। देखो पहले मैंने बी ए उतार लिया, वन थ्री माइनस टू और फाइव। अब ए टू फोर थ्री टू। ठीक है, अब इन दोनों मैट्रिक्स की और मल्टीप्लाई देनी है, मतलब हमें क्या तैयार करना है इन दोनों का प्रोडक्ट। और प्रोडक्ट बनाते समय केवल एक ही चीज पर फोकस करो, सात सात बनाने पर फोकस करो। तो देखो सात बनाना है बस अब हमें। ठीक है, तो देखो इसका सात इसके साथ। ठीक है, देखो वन की मल्टीप्लाई टू से टू, थ्री की मल्टीप्लाई थ्री से नाइन। क्लियर? अब देखो क्या अभी भी रो बची हुई है? बिल्कुल रो बची है, अभी एक रो बची हुई है, ये रही नीचे। माइनस टू की मल्टीप्लाई टू से बताओ माइनस के फोर आएंगे ना, बिल्कुल। पांच की मल्टीप्लाई तीन से कितना आएगा? पंद्रह, पंद्रह आ गया। क्या अभी भी मैं इस कॉलम को पकड़े रहूंगा? क्योंकि रो खत्म हो गई है ना, अब इस कॉलम को छोड़ दो, गायब कर दिया कॉलम। अब जरा आगे अगले कॉलम पे काम करते हैं, फिर से वही क्या करना है, तो मैं सात बनाना है। देखो वन की फोर से करी फोर, थ्री की टू से करी सिक्स, माइनस टू की फोर से करी माइनस एट, और फाइव की टू से करी टेन। अब धीरे धीरे तुम्हें सात बनाना आ रहा होगा। ठीक है, तो इस मैट्रिक्स को कर लो और मैं तुम्हें कुछ क्वेश्चन देता हूं प्रोडक्ट करने के लिए, वो तुम घर से करके लाना। अगर किसी प्रोडक्ट में कोई दिक्कत होती है तो उससे क्या होगा, एक तो तुम्हें फॉर्मूला भी रिवाइज हो जाएगा जिस तरह से मैंने सिखाया है। दूसरी चीज है, अगर किसी चीज में दिक्कत हो रही होगी तो वो मैं खुद बता दूंगा तुम्हें। तो ज्यादा पार्ट नहीं दे रहा, केवल चार पार्ट दे रहा हूं। तो फटाफट से होमवर्क में नोट कर लो। दो matrix one two three zero, two four three zero, इन दो मैट्रिक्स की मल्टीप्लाई करके लानी है। One seven three two eight three, three five seven zero one two. ठीक है, चलो दो ही पार्ट बहुत है, केवल इन दो पार्ट को करके लाना।